हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMARTSTUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय के द्वारा दी जाने वाली असेसमेंट वर्कशीट आंकलन कार्यपत्रक नंबर 5 करेंगे, जो कि class7 की है और सब्जेक्ट है विज्ञान। ये वर्कशीट 18 अक्टूबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। क्वेश्चन नंबर 1, भोजन को शरीर में ले जाने की प्रक्रिया को अंतःग्रहण कहते हैं। सेकंड देखिए, मांसपेशीय अंग जो पीछे की ओर मुख गुहा के तल से जुड़ा होता है, तो मुख गुहा में क्या होता है? जीभ होती है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीभ। नेक्स्ट देखिए, डैश की मदद से भोजन को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है, तो क्या हो जाएगा? दांतों की मदद से क्या करते हैं? भोजन को टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है? डैश का उपयोग काटने और काटने के लिए किया जाता है, तो कृंतक जो दांत है उनका उपयोग किसके लिए किया जाता है? काटने के लिए किया जाता है भोजन को। क्वेश्चन नंबर 5, इनमें से मुख्य रूप में 4 स्वाद कलिकाएं होती है, पहचानो कि मैं कौन हूँ, तो कहाँ पर होती है स्वाद कलिकाएं? जीभ पर होती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 1। क्वेश्चन नंबर 6, लार मंड को शर्करा में परिवर्तित कर देता है या शर्करा में तोड़ देता है। क्वेश्चन नंबर 7, जिस स्थिति में व्यक्ति बार बार पानी जैसा मल त्याग करता है उसे हम अतिसार कहते हैं, तो 7 का आंसर हो जाएगा 1। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए, मुख में बचे हुए भोजन के माध्यम से संबंधित अम्ल के कारण दांतों की क्षति को दंत क्षय कहा जाता है। हम समझ चुके हैं इसको अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 9, भोजन को पचान भोजन को चबाने में पाचन नलिका का कौन सा भाग शामिल है? तो देखो कहाँ चबाया जाता है? मुख गुहा में, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? मुख गुहा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 10 क्या है? भोजन को लार के साथ मिलाने में डैश मदद करता है। कौन मदद करता है? जीभ मदद करती है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। Thank you.